अब देखो प्राइम वीडियो पे हमें अभी तक काफी अच्छे खासे फैंटेसी शोज देखने को मिले हैं, जिनमें से एक हमें साल 2022 में देखने को मिला था the Rings of Power series का पार्ट वन, जो कि विजुअली काफी अपीलिंग था। बट उससे एक साल पहले यानी कि 2021 में हमें the wheel of time series का पार्ट वन भी देखने को मिला था, जिसने कि कम बजट होने के बावजूद भी अपना अच्छा खासा फैन बेस क्रिएट किया था। और जिस पॉइंट पे ये शो एंड होता है तो वहां से इसके फैंस पार्ट टू के लिए बहुत ज्यादा बेसब्री से वेट कर रही हैं, जिसकी फिल्मिंग खत्म हो गई थी मई 2022 के आसपास। एंड तभी से अभी तक ये शो अपने पोस्ट वर्क में है। एंड अभी हाल ही में शो के क्रिएटर रेव जटकिंस ने यह भी कहा था कि अभी भी इसके पार्ट टू का काफी सारा पोस्ट वर्क बाकी है। अब क्योंकि इस बार शो का पार्ट टू बेस्ड होगा The Wheel Of Time की सेकेंड एंड थर्ड बुक के ऊपर, जो कि है the Great Hunt and the Dragon Reborn, जहाँ पे हमें काफी सारे ऐसे इवेंट देखने को मिलते हैं जिसमें कि वीएफएक्स का काफी अच्छा खासा यूज किया जाएगा। एंड जहाँ पे वीएफएक्स होगा तो वहाँ पे ऑब्वियसली अच्छा खासा टाइम भी लगेगा। साथ ही मैंने आपको हाल ही में यह भी इन्फॉर्म किया था कि इस बार The Wheel Of Time का पार्ट टू काफी मैच्योर एंड ब्रूटल होगा, जिसमें कि आपको एक अच्छा खासा टाइम गैप भी देखने को मिलेगा। और वे भी ऐसा भी हो सकता है कि आपको एज ऑफ लेजेंड्स के बारे में भी काफी कुछ जानने को मिल जाए, क्योंकि जहां पे शो का पार्ट वन बेस था The Wheel Of Time की पहली book the Eye of the World के ऊपर, तो वही पार्ट टू बेस होगा The Wheel Of Time की सेकेंड एंड थर्ड बुक के ऊपर। यानी कि आपको इस बार शो के अंदर एक अच्छी खासी पेसिंग भी देखने को मिलेगी। और अभी हाल ही में शो के बारे में ऐसी अपडेट भी निकल के आई है कि टू रिवर के सेट को वापस से बिल्ड किया जा रहा है। अभी वही गांव है जिसे एपिसोड वन में तबाह कर दिया गया था। एंड ये सब किया जा रहा है इस सीरीज के पार्ट थ्री के लिए, जो कि बेस होगा The Wheel Of Time की चौथी बुक द शैडोज राइजिंग के ऊपर, जिसमें कि शो के मेन लीड्स वापस से अपने गांव में आएंगे। एंड यहाँ पे हमें एक बहुत बड़ी बैटल देखने को मिलेगी, जो कि हमें इस बात की ओर हिंट कर देता है कि पार्ट टू में इस बैटल को अच्छे से सेटअप किया जाएगा। और बाकी ये शो आपको देखने को मिल सकता है जुलाई और सितंबर के बीच में कभी भी, जिसके लिए आप में से कौन-कौन वेट कर रहा है तो नीचे hashtag the wheel of time comment करना मत भूलना।